पार्ट वन में हमने प्रश्न एक से प्रश्न चार तक प्रश्नावली एक दशमलव दो का देखा था। आज हम हल करने जा रहे हैं प्रश्न संख्या पाँच। प्रश्न संख्या पाँच है, योग के क्रम विनिमय तथा साहचर्य गुणों का उपयोग कर निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के मान ज्ञात कीजिए। मान तो हम लोग ऐसे भी ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन हमें दिया गया है कि हमें क्रम विनिमय तथा साहचर्य गुणों का उपयोग करना है। तो इन गुणों का जब हम उपयोग करेंगे तो इससे फायदा ये होगा कि ये और आसान हो जाएगा। तो आइए देखते हैं फाइव का ए। तो ये है तीन बटे पाँच प्लस सात बटे तीन प्लस माइनस ग्यारह बटे पाँच प्लस दो बटे तीन। सबसे पहले इसे क्रम विनिमय में हम इसे सजाएंगे। तो किस तरह से सजाएंगे, हम देख रहे हैं कि यहाँ इसका हर है पाँच, ये दूसरे वाले का हर है तीन, ये तीसरे वाले का हर है पाँच और ये चौथे वाले का हर है तीन। तो हम समान हर वाले को एक जगह सजाते हैं। तो तीन बटे पाँच जोड़ माइनस ग्यारह बटे पाँच जोड़ सात बटे तीन जोड़ दो बटे तीन। ये क्रम विनिमय के नियम के अनुसार हमने इसे पुनः क्रम में सजा लिया। अब क्या करेंगे कि अब हम साहचर्य गुण का प्रयोग करेंगे। हम इन दोनों को ब्रैकेट में डाल देंगे और इन दोनों को ब्रैकेट में डाल देंगे। तो ब्रैकेट में रखने का मतलब ये हुआ कि इन दोनों की जो संक्रिया है वो हम एक साथ करेंगे और इन दोनों का एक साथ करेंगे। तो आइए इसे हल करते हैं। तो पाँच और पाँच का इसका लॉसा भी पाँच ही होगा और यहाँ तीन, ये प्लस माइनस माइनस ग्यारह, यहाँ भी लॉसा तीन हो गया, ये सात जोड़ दो। देखिए क्रम में सजाने से क्या फायदा हुआ, हमें लॉसा निकालने में ज्यादा परेशानी नहीं हुई।
अब तीन घटाओ ग्यारह हो जाएगा माइनस आठ बटा पाँच और ये हो जाएगा नौ बटा तीन। तो पाँच और तीन का हमारा लसा हो गया पंद्रह, पाँच से पंद्रह में भाग देंगे, पाँच तिहाई पंद्रह, तीन और तीन अठे चौबीस, माइनस चौबीस। और यहाँ हो जाएगा तीन से पंद्रह में जाएगा, तीन पचे पंद्रह, पाँच पाँच नमा पैंतालीस। अब चूंकि चिन्ह दोनों का असमान है तो यहाँ घटाव होगा तो घटा देते हैं, पाँच से चार गया एक और चार से दो गया दो, लेकिन ये अभी कैंसिल होगा तीन से, तीन सते इक्कीस और तीन पचे पंद्रह। ये हमारा ए हल हो गया। आइए प्रश्न संख्या बी भी देखते हैं, ये भी हल कर रहे हैं। तो ये है एक बटा दो जोड़ माइनस एक बटा छः जोड़ माइनस दो बटे तीन जोड़ दो बटे छः। तो प्रश्न संख्या ए की तरह ही हम इसे भी आ, सजाएंगे, आ, सुविधा के अनुसार क्रम में इसे सजाएंगे। तो देखेंगे हम हर यहाँ हर छः है और यहाँ छः है, इसे एक साथ रख लेंगे तो हमें सुविधा होगा। माइनस एक बटा छः जोड़ दो बटे छः और यहाँ एक बटा दो प्लस माइनस दो बटे तीन। तो ये हमारा क्रम के अनुसार सज गया। अब हम इसे साहचर्य गुण के अनुसार इसे ब्रैकेट में रख ले रहे हैं। यहां पर हमें सुविधा होगा क्योंकि दोनों का हर एक है तो लॉस वही रह जाता है, ये आसान हो गया। और यहाँ माइनस एक प्लस दो और यहाँ दो और तीन का लसा हो गया छः, दो से छः में भाग देंगे तीन, दो तिहाई छः, तीन एका तीन, ये प्लस माइनस माइनस हो गया। तीन से छः में भाग देंगे, तीन दूनी छः, दो और दो दूनी चार। तो ये हमारा आ जाएगा माइनस एक और प्लस दो, ये हो गया एक बटा छः और ये हो गया माइनस एक बटा छः। अरे तीन से तीन घटाओ चार करेंगे तो माइनस एक होगा। तो ये हमारा फिर लसा हमारा हो गया छः और ये एक प्लस प्लस माइनस माइनस एक, तो एक से एक घटाएंगे तो क्या आ जाएगा शून्य, शून्य बटा छः अर्थात शून्य। तो हमने देखा इन दोनों प्रश्नों में कि क्रम विनिमय गुण और साहचर्य गुण का उपयोग करने से हमारा ये आसान हो गया प्रश्न। अगर हम इन गुणों का प्रयोग नहीं करते तो ये थोड़ा ज़्यादा मेहनत लगता और ज़्यादा लंबा बनता।
प्रश्न संख्या छह, रिक्त स्थानों को भरिए। ए नंबर हम देख रहे हैं, ये देखने से आ, पता चल रहा है कि ये क्रम विनिमय नियम के अनुसार आ, भरा जाएगा। तो यहाँ माइनस पाँच बटे बारह है प्लस माइनस बारह बटे पाँच है बराबर, देखिए माइनस बारह बटे पाँच फिर यहाँ आ गया, तो यहाँ फिर क्या आएगा, ये जो पहला छूटा हुआ है तो ये हो जाएगा यहाँ पर माइनस पाँच बटे बारह। ये क्रम विनिमय नियम यहाँ पर लागू हो रहा है। यहाँ बी नंबर में भी वही है, क्रम विनिमय नियम है, तो यहाँ माइनस तेरह बटे आठ तो है, तो यहाँ ये जो बायां पक्ष में एक और जो परिमेय है वो छूटा हुआ है, तो वो क्या है, माइनस सात। अब ये देख रहे हैं, ये है हमारा साहचर्य नियम के अनुसार। तो यहाँ पर तीन परिमेय संख्या है, सत्रह बटे माइनस पाँच जोड़ माइनस तीन बटे सात जोड़ माइनस सात बटे आठ इस ब्रैकेट के अंदर। और यहाँ पर हमको देख रहे हैं कि दो parimey sankhyan दाहिनी तरफ है, आ, एक ये वाला है और एक ये है, तो ब्रैकेट के अंदर और कौन सा बच गया है जो नहीं है, तो उसे हम यहाँ रख देंगे। माइनस तीन बटे सात देख रहे हैं यहाँ नहीं है, तो ये माइनस तीन बटे सात। अब ये देख रहे हैं डी नंबर, है ना, तो माइनस ग्यारह बटे सात में क्या जोड़ें कि ये फिर ग्यारह बटे सात आएगा। अब यहाँ पर देखिए ये डी नंबर जो है हम कुछ भी रख सकते हैं, तो जो यहाँ रखेंगे वही यहाँ भी रखना होगा। मान लीजिए अगर हम यहाँ पाँच रखते हैं तो यहाँ भी पाँच रखना होगा, है ना। तो आ, आप अपनी मर्जी से इसका बहुत सारा आंसर हो सकता है, आप कुछ भी रख सकते हैं। आप यहाँ मान लीजिए कि पंद्रह लिखते हैं, माइनस पंद्रह रखते हैं, तो यहाँ भी माइनस पंद्रह रखना होगा, तो ये भी आ, सही है, क्योंकि यहाँ क्रम ये है और यहाँ क्रम बदल रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रश्न में आप अपनी सुविधा से रख सकते हैं। अब एक और हम रख सकते हैं, देखिए शून्य भी रख सकते हैं, यहाँ शून्य रखे तो यहाँ भी शून्य हो गया। तो यहाँ इसमें इस प्रश्न में डी में बहुत सारे आंसर हो जाएंगे, आप अपनी सुविधा से जो चाहे आप रख सकते हैं। चलिए अब प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। वह कौन सी parimey sankhyan है जिसका योज्य प्रतिलोम वह स्वयं है? तो पहले तो हम जानेंगे कि योज्य प्रतिलोम क्या होता है।
हमने योज्य प्रतिलोम पढ़ा है कि अगर कोई संख्या एक है, धनात्मक है, एक है, तो इसका योज्य प्रतिलोम माइनस एक हो जाएगा। और ये अगर कोई संख्या माइनस एक है तो इसका योज्य प्रतिलोम एक हो जाएगा। अगर कोई संख्या मान लीजिए तीन बटे पाँच है तो इसका हो जाता है योज्य प्रतिलोम माइनस तीन बटे पाँच। लेकिन यह प्रश्न कह रहा है कि ऐसी कौन सी परिमेय संख्या है जिसका योज्य प्रतिलोम वह स्वयं है। तो ऐसी सोचिए कौन सी संख्या है? ऐसी संख्या सिर्फ शून्य है। शून्य का प्रतिलोम अगर हम लिखेंगे योज्य प्रतिलोम, तो वह शून्य हो जाएगा। अर्थात हम शून्य में क्या जोड़ें कि वह स्वयं शून्य हो गया, तो शून्य ही जोड़ेंगे। योज्य प्रतिलोम की परिभाषा से तो हम यही जानते हैं ना। तो ये हमारा ए का आंसर हो गया शून्य। अब है हमारा आ, आ, दूसरा, किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का ऋणात्मक क्या है। चलिए इसको भी देखते हैं, थोड़ा समझते हैं इसको भी। किसी ऋणात्मक, तो एक उदाहरण ले लेते हैं, माइनस दो बटे तीन, ये ऋणात्मक है। अब इसका ऋणात्मक हमको करना है, तो अर्थात माइनस माइनस दो बटे तीन। तो देखिए क्या होता है, माइनस माइनस प्लस हो गया तो ये बच गया दो बटे तीन। तो ये ऋणात्मक था, जब इसका ऋणात्मक किए तो ये धनात्मक हो गया, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, धनात्मक। किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का ऋणात्मक क्या है, धनात्मक परिमेय होगा। धनात्मक परिमेय भी लिख सकते हैं। चलिए, क्या दो परिमेय संख्याओं का अंतर एक परिमेय संख्या है? आ, इसके इसे भी हम करके देख लेते हैं। दो परिमेय संख्याओं का आ, अंतर, आ, एक परिमेय संख्या हमने लिया माइनस एक बटा दो और एक और ले लिया आ, एक बटा दो। चलिए, तो इसका हम लसा निकालते हैं, ये घटा रहे हैं, देखिए ये अंतर ले रहे हैं, अंतर का अर्थ होता है घटाओ। तो ये माइनस एक और ये माइनस एक हो गया माइनस दो बटे दो अर्थात माइनस एक। तो माइनस एक भी तो परिमेय संख्या है ना, तो ये इसका आंसर हमारा आ जाएगा हाँ। चलिए, क्या योग पर parimey sankhyaएं साहचर्य है? ये पहले हम लोग देख चुके हैं प्रश्न संख्या दो में और हम पढ़े भी हैं, तो इसका भी आंसर होगा हाँ।
क्या योग के अंतर्गत परिमेय संख्या क्रम विनिमय है? इसे तो हमने सत्यापित भी किया है प्रश्न संख्या चार में, तो ये भी होगा हाँ। अब है, क्या व्यवकलन के अंतर्गत परिमेय संख्या क्रम विनिमय है? नहीं, व्यवकलन के अंतर्गत नहीं होती है, यह हमने पढ़ा है, तो ये हो गया नहीं। और क्या व्यवकलन के अंतर्गत परिमेय संख्या साहचर्य है? ये भी नहीं होता है, साहचर्य भी नहीं होता है। तो इसे आप खुद से वेरीफाई भी कर सकते हैं। वह कौन सी परिमेय संख्या है जो अपने ऋणात्मक के समान है? कौन सी परिमेय संख्या हो सकती है? थोड़ा सा आप देखते हैं। आ, बाकी जितने ये सब देख रहे हैं तो इसका ऋणात्मक तो समान नहीं है, अलग हो जाता है। यहाँ हमने देखा था पहले माइनस दो बटे तीन का ऋणात्मक किया था तो ये संख्या तो बदल गई, परिमेय संख्या दो बटे तीन हो गई। तो ये पूछ रहा है ऐसा संख्या, ऐसी परिमेय संख्या जिसका ऋणात्मक भी वही है, समान है, तो ऐसी संख्या कौन सी हो सकती है? अगर हम एक लेते हैं तो इसका ऋणात्मक माइनस एक हो जाता है। तो ऐसी संख्या देखिए शून्य का अगर हम करें तो शून्य का ऋणात्मक क्या होगा? शून्य होगा। शून्य का ऋणात्मक शून्य ही होता है, तो ये हो गया शून्य, इसका आंसर हमारा हो गया शून्य। परिमेय संख्याओं के लिए योज्य तत्समक क्या है? तो इसे समझना होगा पहले। यह
योज्य तत्समक का अर्थ यह है कि ऐसी संख्या जिसे यदि परिमेय संख्या में जोड़ा जाए तो परिमेय संख्या का मान न बदले। तो हम एक उदाहरण लेते हैं, दो बटा तीन में क्या जोड़ें कि वह फिर दो बटा तीन ही रह जाए। तो यह हम जानते हैं शून्य होगा, शून्य को जोड़ने से इसका कोई मान नहीं बदल रहा है, अतः परिमेय संख्या का योज्य तत्समक शून्य है।